हे गाइस, इमेजिन करो अगर superheroes जिन्हें यूजुअली हम हीरोज़ मानते हैं वो अगर विलेन निकले तो क्या होगा, कैसे हैंडल करेंगे आप उन्हें। ये सीरीज़ एक्सप्लोर करती है एक डार्क और ट्विस्टेड वर्ल्ड को, जहां superheroes यानी Supes हीरोज़ कम और विलेन ज़्यादा हैं। तो जल्दी से ख़त्म करते हैं TheBoys के तीनों सीजन्स का रिकैप, वो भी बिना किसी मेजर डिटेल को मिस किए। इन सारे Supes को कंट्रोल करती है एक पावरफुल कॉरपोरेशन VoughtInternational, जो कि इनकी पब्लिक इमेज को भी मैनेज करती है और साथ ही कवर करती है इनके डार्क secrets. कहानी शुरू होती है Hughie Campbell से, जो कि एक ऑर्डिनरी इलेक्ट्रॉनिक स्टोर एम्प्लॉई है। उसकी लाइफ तब पलट जाती है जब उसकी गर्लफ्रेंड रॉबिन को ए ट्रेन, जिसके पास सुपर स्पीड है, एक ट्रेजिक इंसिडेंट में मार देता है। ये ट्रॉमेटिक इंसिडेंट ह्यूगी के दिल में बदले की आग लगा देता है और फिर ह्यूगी मिलता है BillyButcher से, जो एक फॉर्मर सीआईए ऑपरेटिव है और अपनी वाइफ बेका की डिसअपीयरेंस का बदला लेना चाहता है। बुचर का मानना है कि बेका का Homelander ने रेप और मर्डर किया है। बुचर रिक्रूट्स ह्यूगी और अपने पुराने साथियों को इकट्ठा करने लगता है। फ्रेंची, जो एक वेपन स्पेशलिस्ट है, और मदर्स मिल्क, जो कि फॉर्मर मिलिट्री है। इनका मिशन है वॉट की सच्चाई दुनिया के सामने लाना और उन्हें रोकना। उसी टाइम TheSeven में नया रिक्रूटमेंट होता है स्टारलाइट का और वो जल्द ही उनकी डार्क ट्रूथ समझ जाती है। एपिसोड 4 में जब Homelander और क्वीन मेव एक हाईजैक प्लेन को रेस्क्यू करने जाते हैं तो Homelander पैसेंजर्स को बचाने की जगह उन्हें मरने के लिए छोड़ देता है, क्योंकि उसे लगता है कि उनके फेलियर का कोई प्रूफ नहीं रहना चाहिए। यह सीन Homelander के रूथलेस और साइकोपैथिक नेचर को दिखाता है। ह्यूगी और स्टारलाइट की बढ़ती दोस्ती और प्यार से TheBoys पता लगाते हैं कि वॉट एक सीरम CompoundV को बच्चों में इंजेक्ट करता है, जो कि बड़े होकर उनमें सुपर हीरो पावर्स देते हैं। ये रेवोल्यूशन एक मेजर प्लॉट पॉइंट बन जाता है। सीजन खत्म होता है एक शॉकिंग क्लिफ हैंगर के साथ, जब बुचर को पता चलता है कि उसकी वाइफ बेका तो जिंदा है और Homelander के बेटे रायन के साथ रह रही है। सीजन 2 शुरू होता है वॉट के एक अनाउंसमेंट के साथ कि ट्रांसलूसेंट की डेथ हो गई है और इंट्रोडक्शन होता है एक नई सूप Stormfront का। पहले तो वो थोड़ी प्रोग्रेसिव लगती है, पर जल्द ही उसका असली रंग दिखने लगता है because she is a legit Nazi. और उसके अराइवल से TheSeven में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आते हैं और साथ ही उसका Homelander के साथ अफेयर भी शुरू हो जाता है, जो किसी को भी पसंद नहीं आता। TheBoys अब भी भाग रहे हैं और वॉट के secrets को एक्सपोज करने की कोशिश कर रहे हैं। तभी उन्हें पता चलता है कि CompoundV, जो कि Supes को power देता है, एक मैनमेड ड्रग है। ये रेवलेशन जैसे उनकी दुनिया हिला देता है और नए कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाते हैं। इसके साथ ही सामने आता है Stormfront का डार्क पास्ट और उसका रेसिस्ट एजेंडा, जो एक इंटेंस शोडाउन तक पहुंचता है। The deep अपने आप को रेडीम करने के लिए एक कल्ट को ज्वाइन कर लेता है, द चर्च ऑफ कलेक्टिव। उसकी जर्नी काफ़ी ऑकवर्ड और बिजार होती है, पर एंड में वो TheSeven के एज पे ही रह जाता है। Homelander के ट्विस्टेड अटैम्प्ट अपने बेटे रायन के साथ बॉन्डिंग करने के लिए एक डिजास्टर बन जाते हैं। उसका रूथलेस पेरेंटिंग स्टाइल, जिसमें वो रायन को रूप से पुश करता है, उसकी पावर्स को एक्टिवेट करने के लिए एकदम फेल हो जाता है। ये सब प्लॉट Homelander के कैरेक्टर को और भी ज़्यादा डेप्थ देता है और उसका desperation for control and family को भी दिखाता है।
सीजन एंड होता है एक ब्रूटल बैटल के साथ, जिसमें स्टारलाइट, किमिको और क्वीन मेव Stormfront से लड़ते हैं। रायन अपनी माँ बेका को बचाते हुए गलती से उसकी ही जान ले लेता है, जो Homelander को और भी ज़्यादा मैडनेस में ढकेल देता है। बुचर बेका को प्रॉमिस करता है कि वो रायन को प्रोटेक्ट करेगा, जो फ्यूचर के लिए काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सेटअप है। सीज़न थ्री इस मैडनेस को और भी ऊपर ले जाता है, नए कैरेक्टर्स और क्रेजियर प्लॉट्स के साथ। इस नए सीज़न में हम मिलते हैं SoldierBoy से, एक ओल्ड स्कूल सूप जिसको टॉक्सिक मस्कुलिनिटी कॉम्प्लेक्स है। उसका पास्ट और उसकी पावर्स इस सीज़न में काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करते हैं। और फिर बुचर और ह्यूगी के हाथ लगता है टेम्प वी, एक temporary version of compound V, जो उन्हें 24 घंटे के लिए पावर्स देता है। ये ट्विस्ट उनके वॉट के अगेंस्ट बैटल में एक नए ड्रामेटिक डायनेमिक को ऐड करता है, पर साथ ही लाता है अनएक्सपेक्टेड साइड इफेक्ट्स। वॉट अपने पीआर बैटल्स कंटिन्यू रखता है, जिसमें Homelander अपनी ग्रिप को और भी ज़्यादा टाइट करता जा रहा है। उसका साइकोलॉजिकल अनरेवलिंग एक मेजर प्लॉट पॉइंट है, जो सीरीज़ के कुछ इंटेंस और डिस्टर्बिंग सीन्स लाता है। TheBoys की बात हो और हीरोगैज्म की बात ना करें, ये तो कभी हो ही नहीं सकता। इनफेमस हीरोगैज्म एपिसोड अपने प्रॉमिस पे खरा उतरता है, जिसमें ऐसे ऐसे सीन्स हैं कि गंदे से गंदे इंसान को भी अजीब लगने लगे। और ये एपिसोड भरा है डिवॉचरी और शॉकिंग रेलिवेशन से। ये एक पाइवटल मोमेंट है जहां अलायंसेस शिफ्ट होती हैं और सीक्रेट्स एक्सपोज होते हैं। सीजन का क्लाइमैक्स एक एपिक कन्फ्रंटेशन है जिसमें TheBoys, SoldierBoy और TheSeven इन्वॉल्व होते हैं। लॉयल्टीज टेस्ट होती हैं और हमें देखने को मिलता है एक intense battle which is a treat to watch. ये फॉल आउट अपकमिंग सीजन्स के लिए और भी ज़्यादा केओस का स्टेज सेट करता है। जेन वी के सीजन फिनाले में हमें एक मेजर क्लू मिलता है TheBoysSeason4 के बारे में। फिनाले में एक वायरस का रेवलेशन होता है जो कि Supes को मार देता है और ये वायरस डायरेक्टली लिंक करता है to the ongoing conflict in The Boys. और बात यहीं ख़त्म नहीं होती, Homelander और बुचर के जेन वी में कैमियोज इसे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना देते हैं। तो कैसा लगा आपको ये रिकैप, कमेंट्स में ज़रूर बताओ। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन भी दबा दो ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then be safe, be happy and thanks for watching.